Hi friends, welcome to my channel. आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा डब्ल्यूबीसी सेल्स के बारे में। लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था आरबीसी सेल्स के बारे में, जो कि सीबीसी टेस्ट का एक पार्ट होता है। Similarly WBC cells and different leukocyte count, यानी कि different types of WBC cells, ये भी एक सीबीसी टेस्ट का ही पार्ट होता है। तो आज के इस पार्ट में मैं आपको समझाऊंगा कि टोटल ल्यूकोसाइट काउंट यानी कि total WBC count and different type of WBC cells के काउंट का क्या सिग्निफिकेंस होता है सीबीसी टेस्ट के अंदर में। देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको अगर सिंपल लैंग्वेज में समझाना चाहूँ, जैसे कि हमारी डिफेंस फोर्सेस होती हैं, हमारे सोल्जर्स होते हैं जो कि हमारी कंट्री को प्रोटेक्ट करते हैं, सिमिलरली डब्ल्यूबीसी सेल्स को आप हमारी बॉडी का सोल्जर्स मान सकते हैं। जैसे हमारी इंडियन आर्मी में डिफरेंट डिफरेंट टाइप की रेजिमेंट्स होती हैं, like Punjab regiment, Jat regiment, similarly हमारी डब्ल्यूबीसी सेल्स के अंदर में भी डिफरेंट डिफरेंट रेजिमेंट्स होती है, like neutrophils, basophils, lymphocytes, eosinophils, monocytes. ये डिफरेंट डिफरेंट टाइप के रेजिमेंट्स होते हैं, डिफरेंट डिफरेंट टाइप के सेल्स होते हैं। इन सारे डब्ल्यूबीसी सेल्स हमारी इम्यून सिस्टम का एक बहुत ही मेजर पार्ट होते हैं, जो कि जितने भी फॉरेन पैथोजेंस होते हैं, फॉरेन बॉडीज होती हैं, जो कि हमारी ह्यूमन बॉडी को नुकसान पहुंचाती हैं, उससे बचाने में काफी ज्यादा एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। तो बात करते हैं टोटल ल्यूकोसाइट काउंट की, जिसमें कि टोटल डब्ल्यूबीसी काउंट को देखा जाता है। इसकी जो नॉर्मल रेंज होती है वो होती है 4000 से लेके 11000 तक। अगर ये रेंज इससे कम या इससे ज्यादा होती है तो कहीं ना कहीं आपकी बॉडी में कोई ना कोई प्रॉब्लम होती है, जिसका कि समय रहते ट्रीटमेंट करवाना जरूरी होता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपके डब्ल्यूबीसी काउंट 15,000 आ रहे हैं, 20,000 आ रहे हैं, तो डेफिनेटली कोई ना कोई इन्फ्लामेशन, इन्फेक्शन आपकी बॉडी में, इसके लिए कि अप्रोप्रिएट ट्रीटमेंट करवाना जरूरी है। सिमिलरली अगर डब्ल्यूबीसी सेल्स कम है, 4000 से नीचे है, जिसको कि ल्यूकोपीनिया भी बोला जाता है, तो वो भी एक समस्या होती है जिसके लिए कि फर्दर टेस्ट ऑन किए जाते हैं ताकि एक अप्रोप्रिएट ट्रीटमेंट करवाया जा सके। देखिए फ्रेंड्स, डब्ल्यूबीसी काउंट का एक और इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट ये है कि ये हमें थेरेपेटिक इंडिकेशन यानी कि हमारा ट्रीटमेंट राइट डायरेक्शन में जा रहा है या नहीं जा रहा, उसको पता करने के लिए भी काफी हेल्प करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर किसी की एंटीबायोटिक थेरेपी चल रही है और वो हॉस्पिटल में एडमिट है, जो टीएलसी था हॉस्पिटल में एडमिट होने से पहले 18,000 था, लेकिन हॉस्पिटल में ट्रीटमेंट होने के बाद भी उसका जो टीएलसी काउंट है वो डाउन नहीं जा रहा है और उसका जो टीएलसी काउंट है वो बढ़ते जा रहा है, तो डेफिनेटली उसके लिए जो ट्रीटमेंट चलाया जा रहा है वो ठीक नहीं है। कहीं ना कहीं ट्रीटमेंट अप्रोच को चेंज करने की जरूरत है। थेरापेटिक इंडिकेशन और लाइन ऑफ ट्रीटमेंट को पता करने के लिए भी डब्ल्यूबीसी सेल्स के काउंट काफी ज्यादा हेल्प करते हैं। अब मैं बात करता हूं इसकी कैटेगरीज के बारे में, यानी कि डब्ल्यूबीसी सेल्स कितने टाइप्स के होते हैं। देखिए फ्रेंड्स, उसके लिए सबसे पहले आपको जानना जरूरी है कि जो मेजर जो इसकी कैटेगरीज होती है वो दो टाइप की होती है।
WBC सेल्स वैसे तो पांच टाइप के होते हैं, लेकिन जो मेजर कैटेगरीज है वो दो टाइप के अंदर में इनको रखा जाता है। उसका जो क्राइटेरिया होता है वो ये होता है कि जो डब्ल्यूबीसी सेल्स जिनके अंदर में ग्रैनुल्स पाए जाते हैं उनके साइटोप्लाज्म के अंदर में, थोड़ी सी टेक्निकल टर्म्स है फ्रेंड्स, लेकिन ये आपको बतानी जरूरी इसलिए है क्योंकि इसको बताने के बाद ही आपको ठीक से समझ में आ जाएगा कि डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज को क्यों बांटा जाता है। तो जो ग्रैन्यूल्स होते हैं जिन डब्ल्यूबीसी सेल्स के अंदर में, उनको ग्रैनुलोसाइट्स कैटेगरी में रखा जाता है, जिसके अंदर क्या आते हैं हमारे न्यूट्रोफिल्स, हमारे eosinophils एंड basophils. दूसरी कैटेगरीज ऐसी होती है जिनके अंदर में कोई भी ग्रैन्यूल्स नहीं होता है और इनको ए ग्रैनुलोसाइट्स बोला जाता है। इसके अंदर में जो सेल्स होते हैं उनके नाम है लिम्फोसाइट्स एंड monocytes. अब इन सारी कैटेगरीज का क्या क्या सिग्निफिकेंस होता है cbc test के अंदर में, बात करते हैं न्यूट्रोफिल्स की, जो कि एक ग्रैनुलोसाइट डब्ल्यूबीसी सेल्स है। न्यूट्रोफिल्स सबसे ज्यादा क्वांटिटी में पाए जाते हैं एज ए डब्ल्यूबीसी सेल्स। और न्यूट्रोफिल्स का जो बेसिक काम होता है कि कहीं भी अगर बैक्टीरियल इंफेक्शन होता है तो ये सेल्स क्या करते हैं, वहां पर जाके अपने आप को लोकेट कर लेते हैं, इंडिकेट कर लेते हैं। तो कहा जाता है कि मेजोरिटी ऑफ केसेस में अगर आपको कोई बैक्टीरियल इंफेक्शन होता है तो कहीं ना कहीं जो आपके न्यूट्रोफिल काउंट है वो बढ़ने स्टार्ट हो जाते हैं। न्यूट्रोफिल की जो नॉर्मल जो रेंज होती है वो 40 से लेके 70% तक होती है और बैक्टीरियल इंफेक्शन के अंदर में ये न्यूट्रोफिल्स बढ़ने स्टार्ट हो जाते हैं। सिमिलरली जो लिम्फोसाइट्स होते हैं friends, lymphocytes a granulocytes WBC cells होते हैं जिसके अंदर में कोई ग्रैन्यूल्स नहीं होते। लिम्फोसाइट्स के अंदर में भी तीन टाइप के सेल्स होते हैं। थोड़ा सा फ्रेंड्स टेक्निकल है, मैं समझ सकता हूं, लेकिन आपको अगर ये एक बार ठीक से समझ में आ जाएगा तो सीबीसी रिपोर्ट आप खुद भी अच्छे से पढ़ना सीख जाएंगे। लिम्फोसाइट सेल्स थ्री टाइप्स के सेल्स होते हैं, बी लिम्फोसाइट्स बोले जाते हैं, टी लिम्फोसाइट बोला जाता है और तीसरे को नेचुरल किलर सेल्स बोला जाता है। लिम्फोसाइट सेल्स के अंदर में जो बी लिम्फोसाइट सेल्स होते हैं फ्रेंड्स, उसका काम होता है बेसिकली फॉरेन बॉडी के खिलाफ में एंटीबॉडी बनाना। कोई भी फॉरेन पैथोजन आया उसके खिलाफ में एंटीबॉडी बनाने का काम ही बी लिम्फोसाइट सेल्स का होता है। दूसरे जो सेल्स होते हैं टी लिम्फोसाइट सेल्स होते हैं, इनका काम होता है जो भी पैथोजन आए उसको पहचानना और जो उसको रिमूवल करने की जो प्रोसेस है उसको इनिशिएट करना, ये काम होता है टी लिम्फोसाइट सेल्स का। जो सबसे जो लास्ट के सेल्स होते हैं वो होते हैं नेचुरल किलर सेल्स। इन नेचुरल किलर सेल्स का काम होता है जो भी पैथोजन होते हैं उनको खत्म करना, उनको एनगल्फ करना, लाइक कोई एबनॉर्मल सेल्स है, लाइक कैंसर सेल्स है या फिर कोई वायरस इन्फेक्टेड सेल्स है, उसको ये खत्म करने का काम करते हैं नेचुरल किलर सेल्स। इसलिए कहा जाता है कि अगर आपको कोई वायरल इंफेक्शन होगा तो कहीं ना कहीं जो आपके लिम्फोसाइट्स हैं उसकी जो क्वांटिटी वो बढ़नी स्टार्ट हो जाएगी। एक आपको एक स्ट्रेंज चीज मैं बताना चाहूंगा फ्रेंड्स, कोविड नाइनटीन के सिनेरियो में यानी कि कोरोना के केसेस में खासकर मुझे ये देखने को आया, मुझे ये उसके अंदर में मैंने एनालाइज किया तो ये पाया कि जो टिपिकल फाइंडिंग होनी चाहिए थी किसी भी वायरल इन्फेक्शन को लेकर, लाइक वायरल इन्फेक्शन में लिम्फोसाइट्स का बढ़ना चाहिए था और न्यूट्रोफिल्स का नहीं बढ़ना चाहिए था, लेकिन इस कोरोना वायरस में ये देखने को आया था कि न्यूट्रोफिल्स तो बढ़ रहे थे, लिम्फोसाइट नहीं बढ़ रहे थे। तो कहीं ना कहीं काफी अनप्रिडिक्टेबल नेचर था इस कोरोना वायरस का। तो ऐसे केसेस भी देखने को आ जाते हैं, इसलिए जो बाकी जो पैरामीटर्स हैं उसको भी कंसिडर करने की जरूरत पड़ती है जब भी आप सीबीसी टेस्ट को करवाते हैं, क्योंकि अकेले ही अगर हम सीबीसी टेस्ट ये मान लेंगे कि इसको बैक्टीरियल इन्फेक्शन या वायरल इन्फेक्शन है तो कहीं ना कहीं गलती हो सकती है। अब मैं बात करता हूं बाकी सब पैरामीटर्स की। देखिए फ्रेंड्स, दो ये पैरामीटर थे न्यूट्रोफिल्स एंड लिम्फोसाइट्स, इसको समझना ही सबसे ज्यादा जरूरी था। समराइज कर देता हूं, न्यूट्रोफिल्स अगर बढ़ेंगे तो कहीं ना कहीं बैक्टीरियल इन्फेक्शन की तरफ इंडिकेशन ज्यादा होता है, और अगर लिम्फोसाइट्स बढ़ेंगे तो कहीं ना कहीं आपकी वायरल इन्फेक्शन की तरफ इंडिकेशन ज्यादा होता है। बाकी एंटीबॉडी बनाने का काम लिम्फोसाइट्स का होता है, जिसमें कि बी लिम्फोसाइट्स हेल्प करते हैं, और साथ में जो टी लिम्फोसाइट सेल्स हैं वो इंडिकेट करते हैं कि रिमूव करने की क्या प्रोसेस हो सकती है किसी भी पैथोजन को। तो ये दोनों ही डब्ल्यूबीसी सेल्स काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट माने जाते हैं। बाकी जो सेल्स हैं लाइक eosinophils एंड basophils, इन दोनों ही जो सेल्स का जो मेन काम होता है वो होता है एलर्जिक रिएक्शंस को इंडिकेट करने का। कभी भी अगर आपको कोई भी एलर्जिक रिएक्शंस होंगे तो कहीं ना कहीं eosinophils काउंट और basophils की जो मात्रा होगी वो थोड़ी सी बढ़नी स्टार्ट हो जाएगी। हालांकि जो basophils होते हैं वो सबसे कम क्वांटिटी में पाए जाते हैं डब्ल्यूबीसी सेल्स के अंदर में। एक चीज और बताना चाहूंगा कि एलर्जिक रिएक्शन में आईजीई इम्यूनोग्लोबुलिन ई टेस्ट भी करवाया जाता है और साथ ही साथ में एब्सोल्यूट इओसिनोफिल काउंट को भी कंसिडर किया जाता है। तो इओसिनोफिल और जो basophils होते हैं वो एलर्जिक रिएक्शन को पता करने में काफी हेल्पफुल साबित होते हैं। अब जो लास्ट पैरामीटर बच गया वो होते हैं monocytes. देखिए फ्रेंड्स, monocytes भी जो कि एक ग्रेनुलोसाइट्स होते हैं लिम्फोसाइट्स की तरह, लेकिन इसका जो मेन जो रोल होता है वो बैक्टीरियल इन्फेक्शन में होता है। ये वैसे ही काम करते हैं जैसे कि न्यूट्रोफिल्स काम करते हैं। monocytes स्पेशली जो क्रोनिक केसेस होते हैं, यानी कि जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन है वो काफी पुराना कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, उसको इंडिकेट करने में काफी ज्यादा हेल्प करती है आपकी ये मोनोसाइट सेल्स। फ्रेंड्स, मैं समझ सकता हूँ जो नॉन मेडिकोस हैं उनके लिए काफी समझने में काफी ज्यादा दिक्कत होगी, इसलिए मैंने कोशिश की है कि मैं जितना इजी लैंग्वेज में आपको समझा सकूं इस टेस्ट के बारे में समझा पाऊं, ताकि केस हो अगर आप डॉक्टर अवेलेबल नहीं है आप केवल इस सीबीसी रिपोर्ट को देखकर ही काफी हद तक कंडीशन को पता कर पाए। तो लास्ट में समराइज मैं फिर से कर देता हूं। टोटल ल्यूकोसाइट काउंट मैंने आज आपको बताया, दूसरा मैंने आपको बताया types of wbc सेल्स, जिसमें कि सबसे जो दो इंपॉर्टेंट सेल्स हैं वो है न्यूट्रोफिल्स एंड लिम्फोसाइट सेल्स। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूं जो भी मैंने आज आपको इस वीडियो में बताने की कोशिश की है regarding WBC cells and types of WBC cells, वो आपको ठीक से समझ में आया होगा। अगर आपको ये मेरी वीडियो यूजफुल लगी हो तो प्लीज इसको लाइक एंड शेयर जरूर कर दीजिएगा। And if you want to support me then please subscribe my channel. एक बात और फ्रेंड्स, मेरा एक नया वीलॉग चैनल है, क्योंकि ट्रैवलिंग मेरा काफी ज्यादा पैशन है, तो उसी को कंसिडर करते हुए मैंने एक अपना नया वीलॉग चैनल बनाया है। अगर आप लोग इंटरेस्टेड हैं ट्रैवलिंग के लिए या फिर वीलॉग देखने के लिए, तो आप उस चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और एंड स्क्रीन में भी आपको उसका लोगो दिख जाएगा। Thank you friends.